आप देख रहे हैं जैभारत टीवी 2022 तक चुनाव आयोग की तरफ से किसी भी रोड शो, कोई भी पद्यात्रा, साइकल, बाइक वाहन, रैलियों और जुलूसों को अनुमती नहीं दी गई है मतलब कोई भी रोड शो, पद्यात्रा, रैली नहीं निकाली जाएगी आगे बढ़ते हैं, आईए आपको बताते हैं, डोर टो डोर कैम्पेन के लिए चुनाव आयोग की नई गाइडलाइन्स ये कहती है कि जहां पहले 10 लोगों की इजासत दी गई थी, वहीं अब डोर टो डोर कैम्पेन में 20 लोग शामिल हो सकेंगे यानि कि नेता जी के लिए 20 लोग चुनावी परचार कर सकेंगे वहीं इंडोर बैठक की अगर बात की जाए, तो जहां पहले 300 लोगों की अनुमती दी गई थी, वहां अब 500 लोग इस इंडोर बैठक में शामिल हो सकते हैं साथ ही, राजिंदिक डल और चुनाव लड़ने वाले उमीद बार चुनाव से जड़ी गतिविदियों के दौरान सभी मौकों पर कोविट नियमों का पालन करेंगे और आदर्श आचार सहीता का आनुपालन भी सुनिश्चित करेंगे साथ ही इस नई गाइडलाइन में अगर चुनाव प्रचार किसी खुले स्थान पर किया जा रहा है तो वहाँ एक हजार लोग शामिल हो सकेंगे उत्राखंड की खासका अगर बात करें तो उत्राखंड में इस बार विधान सभा चुनाव बड़ी बड़ी रैलियों के बिना ही संपन होंगे आपको बदा दें कि कोविड संकरमण की बजा से ही चुनाव आयोग ने 31 जनवरी तक जन सभाओं और रैलियों पर रोक लगाए थी इससे पहले ये रोक 15 जनवरी तक लगाए थी फिर से 22 जनवरी तक बढ़ाय गया और फिर आगे 31 जनवरी तक बढ़ा दिया गया जैभाना टीवी के लिए ब्यूरो रिपोर्ट